नहीं तो दिन रात कहते हैं ज्ञानी खोजत ज्ञान में भजनी भजन अपार, और ते हरि ठाढ़े रहत हैं ब्रज देवीन के द्वार। हैं तो ज्ञानी ज्ञान में ढूंढ रहा है, भजनी माला झोली लेकर के भजन कर रहा है, नहीं ध्यान दे रहे हैं। लेकिन जो पढ़ अनपढ़ गोपियाँ थीं उनके द्वार द्वार क्यों भटकते थे? क्योंकि उनसे प्रीति थी, उनसे प्रेम करते थे। बिना प्रेम के ठाकुर नहीं मिलते हैं।
नमस्कार साथियों, आपका दोस्त, आपका भाई, आपका साथी, संतों के चरणों का दास, मैं कन्हैया शर्मा। जैसे कि आपको Dharm Ki Yatra में लगातार संतों के दर्शन करा रहा हूँ। कल मैंने विष्णु ने कुछ आपको जीवन के अनुभव बताने की कोशिश की, जो हमारे साथ लीला हुई। आपको वीडियो मुझे पता है बहुत कम लोगों ने देखा, कोई बात नहीं, क्योंकि भाग्य से ज़्यादा समय से पहले उनको दिखाई नहीं देगा या दर्शन नहीं होता है। आज मैं संत के दर्शन करवाने वाला हूँ इसी जंगल में, लेकिन माफ़ी चाहता हूँ एक चीज़ के लिए कि आज मेरा स्वास्थ्य थोड़ा सा जुकाम और बुखार होने की वजह से आवाज़ में थोड़ा बदलाव और हो सकता है सत्संग में थोड़ा मैं परेशान हूँ या खांसी आ जाए तो मुझे माफ़ कर देना। लेकिन संतों के दर्शन दो तीन दिन से नहीं हो रहे थे, क्यों मेरे साथ ऐसी लीला हो गई थी वो मैंने आपको साथ शेयर की। और जिन भाइयों ने मेरे साथ सत्य घटना या मेरे जीवन का अनुभव नहीं देखा है, वो ऊपर आई बटन या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा, नहीं तो कल का वीडियो ज़रूर देख लेना। और अब हम उन संत के दर्शन करने चल रहे हैं, लेकिन वो ये कह सकता हूँ जुगल जोड़ी के भक्त हैं, हरिवंश संप्रदाय से वो दीक्षित है और उनकी सत्संग लेंगे। और साथ साथ इसी जंगल में क्यों रहते हैं, क्या कारण है, वो भी जानने की कोशिश करेंगे। कच्ची कुटिया में रहते हैं, उनके दर्शन करवाने की कोशिश करूंगा मैं। साथियों, जैसे कि एक बात बत-, और बता देता हूँ, मैंने सुना है इस जंगल में ऐसे संत थे जो गुरु को भी मन की बात जान लेते थे, वो शिष्य ऐसे संत थे जिनका नाम था नागा बाबा। और कहा जाता है उनसे भी स-, उनके भी बारे में थोड़ी लीला इस वीडियो में बताएंगे, उनके जीवन का अनुभव बताएंगे, उनके साथ किस प्रकार चमत्कार हुआ। लेकिन इस स्थान का संतों की तपोभूमि कही है इस झाड़ियों में, जैसे कि इस झाड़ियों में संतों की तपोभूमि है, यहाँ पर बड़ी कह सकता हूँ लीला हुई है। ठाकुर जी ने जुगल जोड़ी के साथ यहाँ पर लीला की है।
तो आपकी दृष्टि से सबसे पहले किसका अध्ययन करना चाहिए, रामायण का या श्रीमद् भगवत गीता का?
देखो, भगवान वहीं से राम भी अवतार लेकर के आए हैं, भगवान कृष्णा अवतार में भी वही अवतार लेकर के आए हैं। गोलोक में जो रहते हैं ना, वही अवतार लेकर के आए हैं, तो वही अवतार लेकर के आए हैं। लेकिन ये भी तो भागवत में बताया गया है कि उन कितने कलाओं से अवतार है, तो पूर्ण कलाओं से तो भगवान कृष्ण ही हैं।
हाँ, अच्छा,
इसलिए राम भी जो हैं ठीक है, उन्हीं के अवतार हैं, लेकिन वह भी कुछ समय के लिए पीछे हो जाते हैं, क्योंकि वो व्यवहारिक लीला को प्रकट करके गए हैं। भगवान कृष्ण भी आए, वो भी व्यवहारिक लीला ही संसार के अनुसार ही प्रकट करके गए, लेकिन वो भी कहीं नित्य रहते हैं, रहते हैं ना, वहीं से तो अवतार लेकर जहाँ नित्य रहते हैं वहाँ क्या लीला हो रही है, तो हमको वही नित्य बिहार को जो रसिकों ने प्रकट कर दिए हैं, जो रसिकों ने प्रकट कर दिए ना, वहाँ तो अवतार पीछे सुख मुख वचन श्रवण सुनावो, जब श्री हरिवंश नाम कहाँ। हरि जो है बंसी बिना अधूरे हैं, आप जानते हो ना।
जी जी।
भगवान राम भी आए तो बंसी नहीं है वहाँ पे, तो बंसी के बिना वो आधे हैं, अधूरे हैं। पूर्ण रूप में तो जहाँ बंसी के सहित रहते हैं वही पूर्ण है, हैं। तो इसलिए उन्हीं का पूर्ण रूप से उन्हीं का भजन करना चाहिए। भागवत भी बार बार कहती है कि भगवान का ही भजन करो, बार बार कहती है गीता। आप भागवत में जाओगे, गीता भी कहता है रामा कि प्रेम ते प्रकट हो हम ही जाना हैं। तो मूल तत्व तो प्रेम, प्रेम स्वरूप ही सभी हैं, हम सभी लोग प्रेम स्वरूप, शंकर ब्रह्मा विष्णु सूर्य चंद्रमा पशु पक्षी, हम सभी लोग कहाँ से प्रकट हैं? प्रेम से ही प्रकट है। रामायण कहता है ना प्रेम से प्रकट हो। कबीरदास भी कहते हैं ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित हो, क्योंकि उन सबने डूब गए, प्रेम तत्व को समझे, बिना प्रेम से कोई नहीं मिलेगा। हम्म तो जहाँ प्रेम की लीला हो रही है, भगवान भी आए कृष्ण अवतार में, नाना प्रकार की लीला, वो भी ऐश्वर्य रूप में आए, लेकिन वहाँ जहाँ उनका नित्य की लीला हो रही वृंदावन धाम में, हम्म तो वही पूर्ण है। वहाँ प्रेम की लीला है, वहाँ अघासुर बकासुर उतना पूतना ये सब नहीं मिलेंगे, यहाँ ऐश्वर्य नहीं मिलेगा। भगवान अवतार लेकर कहते हैं वो ऐश्वर्य में रहते हैं, और जहाँ नित्य रहते हैं वहाँ प्रेम स्वरूप में रहते हैं। तो वहाँ उनकी नित्य की लीला है। अब एक उनकी जो अवतार लेकर के आते हैं तो व्यवहारिक लीला है, दो प्रकार की लीला है उनकी। तो व्यवहारिक लीला में आओगे तो संसार से संबंधित लीला रहेगी, और नित्य में जाओगे तो वहाँ साक्षात प्रेम की लीला, केवल हित की लीला, आनंद की लीला है वहाँ। तो उसमें जब नित्य को अपने को डुबा दोगे, वहाँ जाने के बाद फिर भूतल पे नहीं आना पड़ेगा। नहीं, गोलोक से भी भूतल पे आ जाना पड़ रहा है। हैं, गोलोक में क्यों भूतल पे आए? श्याम हमारे राधा रानी भूतल पे आई, उनकी भाई रहे श्रीदामा, बहस चल रही थी, दोनों में चर्चा हो रही थी। तो उन्होंने कहे कि राधा रानी चर्चा करते बोले कि श्री दामा को तुमको असुर बनना पड़ेगा, तो उन्होंने राधा रानी को तुमको भूतल पे प्रकट होना पड़ेगा, तो वो भी भूतल पे आए सभी लोग प्रकट होकर के। जय विजय का पतन हो गया, वहाँ से आ गए भूतल पे। तो इसी तरह से वहाँ से भी आना पड़ रहा है भूतल पे। तो हमें ऐसे जगह भजन करना है, उनका भजन करना है जहाँ से हमें फिर आना नहीं पड़े, तो वो नित्य विहार धाम है।
महाराज जी जैसे कि अभी एक चीज़ कहते हैं, पुण्य करेंगे या दान करेंगे तो हमें उसे कहते हैं भोगने के लिए आना पड़ेगा, अगर हम गलती से पाप करते हैं तो हमें भुगतने के लिए आना पड़ेगा। तो हम ऐसा कौन सा तीसरा मार्ग अपनाएं कि इन दोनों से छुटकारा मिल जाए?
तो ऐसा कर्म सो छोड़ दो, कर्म धर्म को करहु वेद विधि, को बहुविधि देवतन उपासी, हम्म, और को यम नेम करत अपनी रुचि, को अवतार कदम्ब उपासी, मन क्रम वचन त्रिशुद्ध सकल मत, हम श्री हित हरिवंश उपासी। जो हरिवंशी सहित पूर्ण है, हम उन्हीं का भजन करते हैं, उन्हीं का पूर्ण रूप से भजन करो। नहीं कर्म धर्म ये सब करते हो तो करते रहो। भगवान के कदम मतलब समूह, जी अवतार कदम भजता है, अवतारों के समूह के समूह को पकड़ के भज रहा है, तो भज रहा है तो भजते रहे हैं, लेकिन मन क्रम वचन त्रिशुद्ध होकर के हमें श्यामा श्याम का ही भजन कर, यही भजन करोगे तो यहाँ से फिर आना नहीं पड़ेगा। इनकी नित्य सेवा में हम जो है सम्मिलित हो जाएंगे।
महाराज जी जैसे कि अपने कहते हैं कि जैसे यहाँ की लीला की बात अभी आप बता रहे थे, मुझे भी इतना पता नहीं था जैसे नागा बाबा नागा बाबा जी की, जैसे कि आपने बताया उनका गुरु जी का बारे में थोड़ा सा हमारे दर्शकों को बताया नागा बाबा जी के थोड़ा लीला और गुरु और शिष्य की जो आप घटना बता रहे थे, किस प्रकार नागा बाबा अपने गुरु से भी आगे निकले थे।
नहीं, जैसे शिष्य भी होते हैं आगे हो जाते हैं, लेकिन गुरु को ही आगे लेके जाते हैं, वो पीछे नहीं रहना चाहते हैं। गुरु को पीछे नहीं छोड़ना, वो आगे ही लेके जाना चाहते हैं। हम्म, तो ये तो नागा जी की कथा बता तो दिए अब।
तो नहीं, थोड़ा हमारे दर्शकों को पता चल जाए मुझे गलती से, इसलिए।
अच्छा। <laughs> तो नागा जी महाराज कदम खंडी में इनका धाम यहाँ पे विराजमान है। तो इनका पैतृक गांव था पैगांव, और वहीं पे मंदिर भी था गांव का, वहाँ पे उनके गुरुजी वहीं स्थान में विराजमान थे, वहाँ भजन करते थे, मंदिर था, गायों की सेवा होती थी। तो वहाँ जाते जाते नागा जी को वहाँ अनुराग हो गया, वैराग हो गया, तो वहाँ पे उन गुरु जी से दीक्षा लेकर के वहीं भजन करते थे। हम्म, वहीं गायों की सेवा करते थे। सेवा करते करते गायों में तो सब देवी देवताओं का वास होता है, तो उनकी कृपा हो गई और कृपा हो गई, वह सिद्ध महापुरुष हो गए। और एक बार गोबर डालते परात लेकर के चलते तो अधर अधर परात ही उनकी चलती थी। तो कोई भक्त आ गए उनके गुरु भ्राता, तो उन्होंने पूछे महाराज जी कहाँ है गुरुदेव? तो नागा जी महाराज बोले कि महाराज जी तो अभी गैया बछड़ा को बड़े हो गए हैं, उधम कर रहे हैं, उनको नथवा रहे हैं, हैं तो उनको रस्सी लगा देते हैं ना नाक में, तो लगा करके उसको ऐसे विचार कर रहे हैं, वो नथवा रहे हैं वो।
हम्म।
तो फिर उन्होंने सोचे कि ये तो मजाक कर रहे हैं। फिर दोबारा पूछे कहाँ है महाराज जी, तो बोले कि तो गैया बछड़न को बधिया करवा रहे हैं। हम्म, और ऐसे कथाएं हैं, कईयों कथाएं हैं। तो फिर उसके बाद उन्होंने आगे बढ़ गए गुरुजी की कुटी की तरफ। वहाँ गया जा कर के दंडवत प्रणाम किए। गुरुजी कुटी में भजन कर रहे थे और भजन कर रहे थे, उनको साष्टांग दंडवत प्रणाम करके गुरुजी आस-, आसन दे दिए, विराजमान भए। तो चर्चा करते समय उनसे बताए कि नागा जी महाराज से हमने ऐसे ऐसे पूछे तो बता रहे हैं गुरुजी गैया बछड़न को बधिया करवा रहे हैं, नथवा रहे हैं। तो उन्होंने सोच विचार के बोले नहीं वो ठीक कह रहे हैं। फिर उनसे ज़्यादा चर्चा नहीं किए, फिर वो चले गए। उसके बाद नागा जी महाराज से फिर निवेदन किए कि महाराज अब एक जगह दो सिद्ध महापुरुष कैसे रहेंगे, अब आप भजन करो चौरासी की, हमारे श्यामा श्याम की जो लीला स्थली है उनकी परिक्रमा लगाओ। हम्म, तो वो गुरु जी की आज्ञा मान करके वो चले आए, अपना ब्रज चौरासी की परिक्रमा लगाते नित्य और अपना भजन करते। भजन करते करते एक बार चौरासी की परिक्रमा लगाते लगाते उनकी हींस की, अ, लताओं में उनकी जटा रुझ गई। वो सुलझावे सुलझा ही नहीं, और सुलझा ही नहीं तो बहुत कोशिश किए वो, तो और ब्रजवासी गण आवे, सभी लोग, कोई बालक आवे कोई आवे पूछे, तो सब लोग उससे यही बस बोले नहीं नहीं जिसने उलझाया है वही सुलझाएगा। हम्म, और जो कोई आता, एक बार भगवान कृष्ण ही आ गए और बोले कि महाराज जय जय श्री हरि, तो जटा रुझ गई है सुलझा दे। बोले नहीं, तो बोले नहीं हम ही कृष्ण हैं। हम्म, तो बोले कि हम कैसे मान लें आप ही कृष्ण हो, हमारे, हमारे कृष्ण हमारे श्यामा श्याम तो एक संग ही रहते हैं। हम्म, अब अकेले हो, हम कैसे मान लें कि आप ही कृष्ण हो। तो उसी समय जो है राधा रानी ने थाल सजाए भाई और आरती का भोग का थाल लिए हुए प्रकट हो गई। फिर भगवान कृष्ण ने जटा को सुलझाए और सुलझाने के बाद उसके बाद भोग लगाए, आरती किए। फिर श्यामा श्याम दोनों आगे बढ़ गए। फिर विचरण करते हुए रास विलास करते हुए वो अपने आगे बढ़ गए। नागा जी महाराज ने बहुत दिन तक यहाँ पे फिर अपना भजन करते करते यहीं शरीर पूरा कर लिए और उनका ये धाम है कदम खंडी धाम।
महाराज जी जैसे कि बहुत सारे आश्रमों में रहते हैं, मठों में रहते हैं, लेकिन आपने ये पूरा जंगल अपने या झाड़ियों में, तो ऐसा क्या भाव है आप जंगल की तरफ आए आश्रम मठों को छोड़कर?
कोई बात नहीं, पहले संत महात्मा जंगल में ही भजन करते थे, जंगल ही जंगल रहता था पहले, तो वहाँ एकांत में चिंतन भजन अपना करते थे। धीरे धीरे जंगल भी उजड़ते चले गए। अब लोगों ने धामों में आकर के, आचार्यों ने साढ़े पाँच सौ वर्ष पहले जो है, साढ़े पाँच सौ वर्ष हो गए आकर के सब धामों को सब लुप्त हो गया था। भगवान ये कृष्ण की जो लीला भूमि है सब लुप्त हो गया था। तो आकर के सब लोगों ने जो है यहाँ पे सब स्थानों को प्रकट किए, बताए कि यहाँ ये लीला है, यहाँ ये लीला है, सब स्थानों में आकर के फिर वहाँ धीरे धीरे सब संतों भक्तों ने आकर के भजन, जंगल उजड़ते चले गए, आकर के भजन करते चले गए। तो अपनी अपनी रहनी अभी कहीं कहीं पे जंगल है। तो अगर भक्ति करनी है तो भक्ति तो त्याग से, वैराग से ही होता है। और लेकिन वृंदावन में तो वृंदावन में तो नित्य विहार भजन दायक को उत्सव ही सिरावे। तो वृंदावन में जो है अपना सभी लोग उत्सव कर कर के श्यामा श्याम को लाल लड़ा करके भजन भक्ति में भाव में डूब रहे हैं, अपना आनंद ले रहे हैं उसका। तो हम भी बहुत समय तक वृंदावन में रहे और जगह रहे, सब उत्सव किए, भजन किए। अब यहाँ पे आ गए एकांत में, थोड़ी अब मन अशांत मतलब शांति के के हिसाब से यहाँ पे आकर के उनका यहाँ भी उत्सव कर रहे हैं, यहाँ भी भजन कर रहे हैं, लेकिन एकांत में ही चिंतन भजन होता है। चिंतन करने बैठो तब कोई आवे तो डिस्टर्ब होता ही है, उनकी कौन सी लीला हो रही है, कौन से रसकों की देखो जो सिद्ध महापुरुष जिसको दर्शन दिए, सभी लोग एकांत में ही भजन करके उस श्यामा श्याम को प्रकट किए हैं। हम्म।
गुरु जी, जैसे कि अभी आपने बताया कि भगवान को भक्ति है ना त्याग और वैराग से प्राप्त होती है, तो जैसे कि बहुत सारे मेरी माताएं बहनें भाई जैसे गृहस्थ में रहते हुए वो कैसे त्याग करेंगे, वो कैसे वैराग पाएंगे, क्योंकि उनके बच्चे भी है, गृहस्थ भी है, तो बिना त्याग बिना वैराग की भक्ति तो आप कह रहे जैसे संभव हो सकती है?
संभव हुआ ही है। देखो रैदास जी, पीपा जी, ये सब जो हैं सभी लोग, कबीरदास, ये सब जितने सब भक्त लोग रहे, सब गृहस्थ में रह करके ही भक्ति किए हैं। हैं, तमाम भक्तमाल में चरित्र है। तो निष्काम हो जाना चाहिए। घर में जो कर्म कर रहे हैं अपना नहीं मान करके श्यामा श्याम को समर्पित करके उनका चिंतन कर करके उन्हीं को समर्पित करके सभी कर्मों को करना चाहिए। हैं, समर्पित करने से ही भजन होता है। गोपियाँ पहले देखो आती है कथा, गोपियाँ कोई माला नहीं जपती थी, कोई पढ़ी लिखी नहीं थी, लेकिन फिर भी वे जो है सब जो कछु करती सब श्यामा श्याम उसी का ग्वाल ग्वाला को हैं भगवान कृष्ण का उन्हीं का ही मतलब कि उसको डांटेंगे, गाली देंगे, हैं उसके लिए ये बना के ले चलेंगे, माखन ले, यही चिंतन करती थी। इसलिए उनका जिस तरह से जिस किसी तरह से चिंतन हो उनको समर्पित करके चिंतन करके जो भी कर्म कर रहे हैं उनको समर्पित करके यही भक्ति बन जाती है। नहीं तो दिन रात कहते हैं ज्ञानी खोजत ज्ञान में भजनी भजन अपार, और ते हरि ठाढ़े रहत हैं ब्रजदेविन के द्वार। हैं, तो ज्ञानी ज्ञान में ढूंढ रहा है, भजनी माला झोली लेकर के भजन कर रहा है, नहीं ध्यान दे रहे हैं। लेकिन जो पढ़ अनपढ़ गोपियाँ थीं उनके द्वार द्वार क्यों भटकते थे? क्योंकि उनसे प्रीति थी, उनसे प्रेम करते थे। बिना प्रेम के ठाकुर नहीं मिलते हैं।
जैसे घर गृहस्थ में हम तमाम प्रकार की संपत्ति, बालक बच्चे, अगर इसमें मन को अगर उन्हीं से आसक्ति लगाए रखेंगे, लेकिन उनको भी समर्पित कर दे, उनको समर्पित करके आसक्त न होकर के वहाँ पे सब कुछ सेवा करते हुए भजन कर सकते हैं, वो भक्ति भाव में हो जाता है सब कुछ। हम्म।
गुरु जी जैसे जो लड्डू खाए वही बता सकता है कि कितना मीठा है, कैसा है। तो आपके जीवन का अनुभव कैसा रहा? आपने इस पूरे मार्ग पे आए हो तो आपका जीवन का कैसा अनुभव रहा संत बनने का?
हमने तो सब अनुभव धीरे धीरे कर लिए हैं। अनुभव क्या करना है, उनके शरण में जो कोई आ जाएगा वो तो हाथ बाहाँ फैलाए खड़े हैं। वो तो कहते हैं कि तुम मेरे तुम मेरे सामने दो पग आओ, मैं दस पग तुम्हारे आगे आने के लिए वो तैयार हैं, लेकिन कोई आवे तो सही। और हमने अनुभव कर लिए हैं, उनके शरण में जो आ जाता है उनको कभी किसी भी प्रकार की कमी नहीं होती है, किसी प्रकार का कष्ट नहीं मिलता, दुख नहीं प्राप्त होता है। लेकिन उनके शरण में कोई आवे तब हो जाना चाहिए, उसे हर जीव को होना चाहिए।
आपके साथ कभी कोई लीला या कोई सत्य घटना घटी ऐसी कोई जीवन की तरह?
अब घटना हम क्या बताएं, हमने तो कई घटनाएं हम बताएं क्या।
एक जिससे बताइए जिससे आस्था हमारे धर्म की ओर बढ़े और लोगों को और प्रेरणा मिले थोड़ी सी।
अब घटना की बात अब हम आपको क्या बताएं, हमने तो अनुभव किए हैं, संतों के मुख से भी अनुभव किए हैं।
एक बताइए गुरु जी, जिससे हमारी धर्म की और आस्था लोगों को और बढ़े और इस भक्ति की तरफ मुख करें।
और <laughs> देखो, अब <clears throat> ये तो बड़ी दुखद घटना एक हमारे साथ घटी थी। एक गोवर्धन में सूरज कुंड है।
जी जी।
हम्म, अभी बहुत दिन की बात नहीं है, कई साल हो गए होंगे, दस पंद्रह साल बीस साल जो भी हो गया हो, हमें ध्यान नहीं आ रहा है। तो वहाँ पे एक सिद्ध बाबा रहते हैं सूरज कुंड पे। तो वहाँ हर साल वो शायद भजन वो भंडारा करते थे। तो हमने भी सुने थे कि वहाँ सिद्ध बाबा हैं, तो यहाँ से गाड़ी जा रही थी, हम भी उसमें चले गए। हम्म, हमने भी चले गए, हम तो पूर्ण समर्पित थे श्यामा श्याम को। तो, तो वहाँ पे गए, भंडारा हो गया। उसके बाद छत पे हो रहा था, छत एकाएक जो है बहुत लंबी चौड़ी थी, गाटर लगा हुआ था, ये सीढ़ी एक ही थी उतरने के लिए, सब इकट्ठा हो गए वहाँ पे। अब इकट्ठा हो गए और अब वो छत का है गाटर सब जो है मुड़ गया, छत एकाएक बैठ गई। कुछ तो नीचे रहे होंगे, उनकी जो गति भई होगी, और ऊपर से भी बहुत से लोग गिरे, हम भी गिरे, लेकिन हमें तो कुछ नहीं हुआ, हमने तो सीधा निकल के और लोगों की सहायता करते हुए चले आए। एक बार हमने बादग्राम में रहते थे, अपने आचार्य गद्दी पे, जहाँ हरिवंश महाप्रभु का प्रागट्य स्थली है। तो वहाँ पे, वहाँ पे हमने बिजली का तार था, तार तो तार हमने ऊपर से तो बिजली काटे आए थे, लेकिन किसी ने लगा दिया। अब हमने जो है तार को छील करके मुख से छीलने जा रहे थे, हाँ, और छीलने ही जा रहे थे कि जबकि गुरुजी हमारे गुरुदेव वहाँ नहीं थे, लेकिन एकाएक पीछे से पता नहीं कैसे प्रकट हो गए वो। गुरुदेव प्रकट होकर के पीछे से आवाज़ लगाए, जय जय श्री हरिवंश। अब हमने मुख में डालने ही जा रहे थे कि एकाएक आवाज़ लगाए, तार छोड़ करके उनको साष्टांग दंडवत प्रणाम करने के लिए चल दिए। अब हमने जा कर के उन, उनको दंडवत प्रणाम किए तो उस स्थान में गाय की सेवा करने वाले हमारे पास ही खड़े थे वो। फिर उन्होंने तार को कहीं छुआए तो बिजली जल गई। फिर हमने उस तार को जोड़ने के लिए गए तो बता नहीं कि इसमें तो करंट आ रहा है, हैं। तब हमने कहा देखो ये गुरुदेव ने कितनी बड़ी कृपा की है आकर के, जबकि यहाँ नहीं थे, एकाएक प्रकट होकर के आ गए वो और उन्होंने आवाज़ लगा दी, क्योंकि मुंह में हम तार डालने ही जा रहे थे, यहाँ तक चला गया था तार, तुरंत छोड़ दिए। तो ये कृपा होती है, श्री जी किसी न किसी कारण से सबको उनकी रक्षा करती हैं। इसका अनुभव करना चाहिए, इसका विश्वास मान करके हैं उनको विश्वास करना चाहिए। जी को हमारा तो शुभ नाम हमने श्री जी के शरण में रहे, गुरुदेव ने छोटा सा नाम से राधा वल्लभ शरण नाम रख दिए हैं।
गुरु जी आपका शुभ नाम?
हम्म।
गुरु जी से कोई भक्त आपके पास दर्शन के लिए आना चाहिए, मिलने के लिए, सत्संग के लिए आना चाहिए, तो क्या आपका स्थान गुप्त रखा जाए या बता सकते हैं किसी को?
क्या ज़रूरत है ज़्यादा प्रचार करने की, भक्त तो भजन कर रहे हैं।
नहीं, इस
ये बताना ये सब करने से और ज़्यादा बताने से क्या है, जब नाना लोग प्रकार के आएंगे यहाँ पे भजन में और डिस्टर्ब होगा। हाँ, जो श्रद्धा भाव वाले होंगे वो तो अपने आप कहीं ना कहीं से आ जाते हैं, प्रचार करने की क्या ज़रूरत है।
ठीक गुरु जी, कोई भूल चूक हुई सत्संग में, अभाव समझ के, तुच्छ प्राणी समझ के माफ़ कर देना गुरु जी।
हम्म। जैसे ही।
साथियों, जैसे महाराज जी से मैंने सत्संग ली और भक्ति भाव के लिए बताया, जैसे कि वैराग के बिना, त्याग के बिना भी आप भजन भक्ति कर सकते हो, जो है प्रेम भक्ति लगाव के साथ। जैसे आप ठाकुर जी के साथ, राधा रानी के साथ एक रिश्ता बना लीजिए, जैसे बच्चे के साथ बनाते हैं, पति के साथ बनाते हैं, उस प्रकार एक रिश्ता बना लीजिए। शायद तक वो भक्ति आपको इस पार्क को उससे ज़्यादा मिलेगी। महाराज ने जैसे बताया, भजन से, माला से, त्याग से, योग से सबसे ज़्यादा वो भक्ति मिलेगी। आज की सत्संग बड़ी दुर्लभ थी और कह सकता हूँ महाराज ने जैसे ठाकुर जी की लीला का वर्णन किया था, तो इससे आप समझ पाए होंगे। अगली सत्संग के साथ फिर मिलते हैं।
नहीं देखो, त्याग तो अगर सब कुछ त्याग करके अगर नित्य विहार की उपासना में जाना है तो सब कुछ छोड़ना पड़ेगा। एकदम त्याग वैराग्य के साथ में वहाँ पे केवल उन्हीं का चिंतन होगा तभी भजन होगा। और भगवान के अवतारों की उपासना में तो ठीक है, सब ऐसे करके भजन कर लोगे, लेकिन नित्य विहार में तो सब कुछ त्याग करना ही पड़ेगा।
लेकिन वो नहीं होगी।
<laughs> हाँ।
जैसे गुरु जी कह रहे नित्य विहार की भजन के लिए त्याग करना पड़ेगा। महाराज की सत्संग मुझे बड़ी अच्छी लगी और महाराज जी ने स्थान के लिए मुझे मना किया, आपने सब सुना था सत्संग में। तो अगली सत्संग के साथ फिर मिलते हैं, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको बोलूँ नहीं, जय गुरुदेव।